एक नई रिपोर्ट के मुताबिक नेस्ले कंपनी गरीब देशों में छोटे बच्चों के लिए बेचने वाले दूध और अनाज के प्रोडक्ट्स में ज्यादा चीनी डालती है। वहीं यूरोपीय देशों में बेचने के लिए बने इन्हीं प्रोडक्ट्स में चीनी का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करती। स्विट्जरलैंड के ज्यूरिक की संस्था international baby food action network और पब्लिक आई ने मिलकर इस बात का पता लगाया है। इन्होंने एशिया, लैटिन अमेरिका और अफ्रीका से नेस्ले के प्रोडक्ट्स बेल्जियम की एक लैब में जांच के लिए भेजे थे। इनमें सेरेलैक और नीडो जैसे बच्चों के खाने की चीजें भी शामिल थीं। जांच में पाया गया कि इन इलाकों में बिकने वाले सेरेलैक के सभी प्रोडक्ट्स में चीनी मिलाई जाती है। संस्था का कहना है कि उन्होंने चीनी की मिलावट पर इसलिए ध्यान दिया क्योंकि छोटी उम्र में ही बच्चों को चीनी देना उनके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक है। इससे उन्हें भविष्य में मोटापे, डायबिटीज, हाइपरटेंशन जैसी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की यूरोपीय गाइडलाइंस के मुताबिक भी तीन साल से छोटी उम्र के बच्चों के खाने में चीनी का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।